युवा कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष विक्रांत भूरिया ने सीएम Shivraj सिंह से बड़ी मांग कर दी है। दरअसल बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए विक्रांत भूरिया ने सरकार से ये मांग की है कि इंदौर में आयोजित किए जाने वाले प्रवासी भारतीय दिवस के कार्यक्रम में भाग लेने के लिए विदेश से आने वाले नागरिकों को कार्यक्रम में जाने से पहले सात दिन के लिए क्वारंटाइन किया जाए। वहीं विक्रांत भूरिया ने कहा कि चीन और उसके साथ ही यूरोप में कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। इस वेरिएंट की रफ्तार भी ज़्यादा है। पिछली बार भी भारत में जो संक्रमण फैला था, वह विदेशों से आने वाले नागरिकों के कारण फैला था। इसको ध्यान में रखते हुए हमें इंदौर और madhya pradesh को कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाने के लिए सख्त कदम।
जो सरकार है आठ से लेकर दस तारीख तक इंदौर में एक बहुत बड़ा प्रवासी भारतीयों का एक बहुत बड़ा जलसा हो रहा है, गेट टुगेदर हो रहा है। और ये एक हमारे लिए बहुत चिंता का विषय है और एक खतरे की घंटी भी है। जिस तरह से पहले नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम में भी दिल्ली में एक ज़बरदस्त विस्फोट हुआ था कोरोना का, हॉटस्पॉट बन गया था दिल्ली। हम नहीं चाहते कि वैसा हॉटस्पॉट वापस से इंदौर बन जाए। और मैं ये सरकार से अनुरोध करता हूँ कि जो ये प्रवासी भारतीयों का कार्यक्रम है, या तो इसको स्थगित करा जाए या फिर जो भी प्रवासी भारतीय आ रहे हैं, अलग-अलग देशों से आ रहे हैं, तो कम से कम उनको सात से दस दिन के लिए क्वारंटीन करा जाए और उनका कोरोना टेस्टिंग करा जाए। उसके बाद ही उनको अनुमति दी जाए किसी भी तरह के कार्यक्रम या फिर।